हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने एजुकेशनल चैनल vector educators पे, और मैं हूं आपका जीए और जीएस का एजुकेटर navdeepsingh. आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं current affairs का, और ये current affairs होने वाला है दिसंबर मंथ का डे 32। तो फटाफट से टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट ना करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। But before we begin I want you to be confirm of the fact that आपको vector educators का एप्लीकेशन अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया है तो उसे डाउनलोड करना है। इसे डाउनलोड करने के लिए बेसिकली आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पर। जैसे ही आप गूगल प्ले स्टोर पर पहुंचेंगे आप वहां पे सर्च करेंगे vector educators. जैसे ही आपने vector educators सर्च किया आपको यह ऑप्शन आएगा। After taking this option you have to identify your mobile number. जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर वहां पर वेरीफाई करेंगे, वेरीफाई करने के बाद आपको अकाउंट सेटअप करने का ऑप्शन आएगा। स्टूडेंट सेलेक्ट करके अपना अकाउंट सेटअप करिए, पेरेंट मत सेलेक्ट कीजिएगा, बाय द वे पहले ही बता देता हूं। फिर उसके बाद ऑलमोस्ट डन हो जाएंगे। आप अपना name, email ID, profile photo and registered mobile number के माध्यम से इसमें लॉगिन कर सकते हैं। bank, पीओ, रेलवेज, SSC और स्टेट SSC, इन सभी के बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज हमारे इस एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं। जितना हम लोग आपको पढ़ाते हैं उस सभी को असेसमेंट करने के लिए जरूरी है कि आप इसे टेस्ट सीरीज के माध्यम से देखते रहें। So 10% off will be given after using the code NAV003। तो जैसे ही आप NAV003 code अप्लाई करोगे you will get 171.05 रुपीज की जो भी टेस्ट सीरीज है you will get it within 10% off. तो यानी कि ये आपको पड़ेगी लगभग अराउंड 150 के आसपास। वो 150 इज नथिंग है ना, टेस्ट तो दे ही सकते हो और टेस्ट दे करके अपना असेसमेंट खुद तो कर ही सकते हो। एनीवेज, आगे बढ़ने से पहले मैं खुद यहां से एक बार गायब हो जाता हूं सो दैट आप लोगों को प्रॉपरली चीजें दिख सकें और आप इसको देख सकें। ये लीजिए, अब आगे बढ़ते हैं आज के सेशन में। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो ये कि the first ever centre of excellence for skill development in the power sector has been launched in which city of India. बिजली क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र सीओई भारत के किस शहर में शुरू किया गया है? फटाफट बताइए। चलिए आंसर करना शुरू कीजिए एंड मैं भी आप लोगों के साथ सेशन में जुड़ जाता हूं। Centre of excellence skill development की बात होती है। अभी रिसेंटली हम लोगों ने स्किल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ा भी था कि स्किल डेवलपमेंट में कौन सी कंपनी ने, ये क्वेश्चन है आपसे, स्किल डेवलपमेंट में कौन सी कंपनी ऐसी है जिस कंपनी ने बेसिकली 300 मिलियन युवाओं को स्किल देने की बात कही है। फटाफट आप लोगों को बताना है which company has said That it will give the job to 300 million people after giving skills. तो ये भी बताना है आपको। एंड then फटाफट से आंसर करते हुए चलिए। देखिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं। The correct answer is number one Gurgaon, Gurgaon और मिनिस्टर फॉर स्किल डेवलपमेंट जिनका नाम है राजकुमार सिंह। राजकुमार सिंह साहब ने ये लॉन्च किया था और इन्होंने पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस लॉन्च किया है जो स्किल डेवलपमेंट होगा पावर सेक्टर में। अब देखिए पावर सेक्टर, अभी तक स्किल की बात जितनी भी कही जा रही थी वो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत ये कही जा रही थी कि लोगों को स्वरोजगार देने के लिए, कहने का अर्थ है कि लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट देने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत पीएमके के केंद्र खोले गए और पीएमके के केंद्रों को ओपन करके फाइनली इनसे बढ़िया तरीके से ट्रेनिंग दी गई। अब ये ट्रेनिंग जो है, ये ट्रेनिंग दी जाएगी पावर सेक्टर में भी। पावर सेक्टर का मतलब तो आप जानते ही हैं, it's we are talking about the electricity. तो गुड़गांव में इसे ओपन किया गया है और ये national institute of solar energy NISE Gurgaon Haryana में स्टैब्लिश किया गया है। गुड़गांव हरियाणा में ही इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका भी हेडक्वार्टर्स है, ये भी आप लोगों को पता है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में आप लोग सब कुछ जानते हो that this this ISA International Solar Alliance has 87 members और जो इसके 87 मेंबर्स हैं उसमें से 87 है निकारागुआ। अभी रिसेंटली ऐड हुआ था लॉकडाउन के दौरान मई में, तो इसके बारे में भी याद रखना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं हम लोग। The next question is the 20th IORA Council of Ministers COM meeting was held recently. Which country was the host for 2020 COM? बीसवीं IORA मंत्रिपरिषद COM की बैठक हाल ही में आयोजित की गई। 2020 COM का मेजबान देश कौन सा था? फटाफट बताएं एंड आंसर करते रहें। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करते रहिए। बीसवीं IORA Council of Ministers meeting recently हुई है, तो कौन सी कंट्री इस कंट्री का मेजबान देश रही, host? Council of Ministers IORA का बता देता हूं आपको, इसका फुल फॉर्म है इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन। जितने भी इंडियन ओशियन के किनारे देश हैं, स्पेशली जो साउथ ईस्टर्न कंट्रीज हैं साउथ ईस्ट एशिया में, वो सभी देश इसका हिस्सा हैं। फटाफट आप लोगों को बताना है कि इसका सही आंसर क्या है। चलिए कमेंट करना जारी रखिए, ऐसा नहीं है कि आप लोग बस आराम से और देख रहे हैं इस सेशन को।
चलें, so the correct answer to this question is UAE. और ये भी बता दूं, ट्वेंटियथ एडिशन जो इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन का है वो council of ministers meeting under the chairmanship of United Arab Emirates हुई और इस बार मीटिंग की थीम थी promoting a shared destiny and path to prosperity in the Indian Ocean. और ये इंडियन डेलीगेशन को लीड कर रहे थे वी मुरलीधरन, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, यानी कि ये हमारे विदेश मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं। और 2020 की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मीट में फ्रांस को IORA Indian Ocean Rim Association का तेईसवां सदस्य भी चुना गया है। तो तीन क्वेश्चंस यहां से जो बनते हैं, सबसे पहली बात तो ये कि Indian Ocean, Indian Ocean Rim Association IORA सबसे पहले अध्यक्षता किसने की? यूएई ने। और इसमें भारत का रिप्रेजेंटेशन किसने किया? आप देख रहे हो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं जिनका नाम है मिस्टर मुरलीधरन। तो V Muraleedharan minister of state for ministry of external affairs. And then the third is कि फ्रांस को इंडक्ट किया गया है एज अ ट्वेंटी थर्ड मेंबर। ये तीनों ही पॉइंट आपको याद रखने हैं। इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन, इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है, इसके बारे में भी अभी आगे चल करके हम चर्चा करेंगे। चलिए, वेरी गुड मॉर्निंग शिवी, आपका एक डाउट भी यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा आज, जिस डाउट को आप पूछ रहे थे, what is the hypersonic loop. आगे बढ़ते हैं। Where is the headquarters of Indian Ocean Rim Association based? जल्दी से बताइए, हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? फटाफट बताना है आप लोगों को। Where is the headquarters of Indian Ocean Rim Association based? Hind Mahasagar Rim Association का मुख्यालय कहाँ स्थित है? चलें, इसका जो सही आंसर है वो भी मैं आपको बता देता हूं। This is in Ebene, Mauritius. तो मॉरिशस के एबेन में इसका हेडक्वार्टर्स है। बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों के। इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका स्थापना हुई थी 7 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे को। इसका हेडक्वार्टर्स है एबेन में, मॉरिशस में, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग एंड नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। The hawker culture serving as community dining room has been inducted in the representative list of the intangible cultural heritage of humanity by UNESCO.
It is a popular practice of which country? Hawker संस्कृति सामुदायिक भोजन कक्ष को यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है। यह किस देश का एक लोकप्रिय अभ्यास है? फटाफट बताएं। हॉकर कल्चर कौन से देश का एक लोकप्रिय अभ्यास है? वेरी गुड मॉर्निंग रीति, शिवी, कोमल, जितने लोग जुड़े हुए हो सभी को गुड मॉर्निंग है। चलिए बताएं फटाफट से। द हॉकर कल्चर, हॉकर का मतलब पता है क्या होता है? हॉकर का मतलब होता है जैसे ठेला लगा करके, तो ठेला लगा करके कम्युनिटी को खाना खिलाना। कम्युनिटी मतलब किसी भी समुदाय, एक ग्रुप ऑफ पीपल, उनको खाना खिलाने की बात कर रहा है ये। चलें आंसर करें। देखिए the correct answer to this question is कि सिंगापुर में, और साथ ही साथ मैं ये भी बता देता हूँ हॉकर कल्चर जो है ये स्ट्रीट फूड का एक कल्चर है सिंगापुर में। आपको पता है सिंगापुर, सिंगापुर की राजधानी है सिंगापुर सिटी, और इसको इंडक्ट किया गया है यूनेस्को की prestigious representative list of intangible cultural heritage of humanity. कहने का मतलब यह है मानवता के लिए जितने कार्य किए जाते हैं विश्व में, उन सभी में एक कल्चरल हेरिटेज सिंगापुर समेट करके रख रहा है, क्योंकि ये लोगों को खाना खिलाते हैं, एक तरीके से भोजन कक्ष है ये। तो हॉकर कल्चर एक बहुत ही पॉपुलर सिंगापुरियन स्टाइल है स्ट्रीट डाइनिंग का, और ये बहुत दिनों से, बहुत सालों से प्रैक्टिस किया जाता रहा है एक मल्टीकल्चरल अर्बन एनवायरनमेंट में। मतलब कि सिंगापुर में स्ट्रीट डाइनिंग यानी लोग बढ़िया आराम से सड़कों पर बैठ करके खाना खा लेते हैं, और ये काफ़ी साफ सफाई के साथ होता है और बहुत सारे कल्चर्स को शो करता है। आगे बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं कि the first ever advanced hypersonic wind tunnel test facility of India has been inaugurated in which city. Bharat के पहले उन्नत हाइपरसोनिक विंड टनल HWT परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं कि आपको पता है हम विश्व में तीसरे ऐसे देश बन गए हैं, we are the third country in the world जिसके पास ये हाइपरसोनिक विंड टनल है। आइए इसके कॉन्सेप्ट को भी थोड़ा डिस्कस कर दूं। देखो, जब भी आप स्पीड ऑफ साउंड देखते हो, स्पीड ऑफ साउंड होता है 332 मीटर पर सेकेंड। कई लोग इसको 330 मीटर पर सेकेंड भी कहते हैं, but the correct answer is 332 metre per second around what. इसे कहा जाता है सोनिक स्पीड। मतलब कि ये स्पीड आप देख रहे हो, स्पीड मीटर पर सेकेंड में लिखी जाती है, ये सोनिक स्पीड कहलाती है। स्पीड ऑफ साउंड से नीचे अगर कोई भी चीज ट्रेवल करे तो उसे सब सोनिक स्पीड कहा जाता है। वैसे ही अगर स्पीड ऑफ साउंड से 5 गुना ज्यादा कोई भी चीज स्पीड में ट्रैवल कर रही है तो उसे सुपरसोनिक स्पीड कहा जाता है।
और अगर पांच गुने ज्यादा से और भी ऊपर ट्रेवल कर रही है तो उसे हाइपरसोनिक स्पीड कहा जाता है। और ये हाइपरसोनिक स्पीड ध्वनि की गति से पांच गुना ज्यादा। अब आपने यहां पर एक कॉन्सेप्ट छोटा सा और सुना होगा जिसे इंट्रोड्यूस किया गया था मैक नाम से। What is Mach? देखिए, मैक एक साइंटिस्ट हुआ करते थे जिन्होंने स्पीड ऑफ साउंड को एक स्टैंडर्ड मान लिया मैक वन। अब मैक वन में जब भी वो किसी भी सुपरसोनिक, सबसोनिक या हाइपरसोनिक स्पीड को बताना चाहते हैं तो वो मैक के वन से कुछ कम कर लेते हैं और मैक के वन से कुछ ज़्यादा कर लेते हैं। सपोज एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैक 2.3 बोला गया, मैक 2.3 स्पीड का मतलब ये होता है कि आप इसे 330 से मल्टीप्लाई करके देख लीजिए या 332 से मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, आपको स्पीड मिल जाएगी मीटर पर सेकंड में। If anyone says Mach 5, Mach 5 का मतलब होता है कि ध्वनि की गति से पांच गुना ज्यादा, स्पीड ऑफ साउंड यानी सोनिक स्पीड से फाइव टाइम्स मोर। अगर किसी ने कहा मैक 12 तो मतलब कि ध्वनि की गति से बारह गुना ज्यादा। तो बेसिकली ये जो हाइपरसोनिक विंड टनल है, इस हाइपरसोनिक विंड टनल में हाइपरसोनिक स्पीड में हवा को इस टनल के माध्यम से बाहर गुजारा जाएगा। ये हाइपरसोनिक स्पीड कहलाती है, मैक फाइव से लेकर के और मैक फाइव के ऊपर की, यानी यहां पर। So what we are talking about, Mach five से लेकर के मैक ट्वेल्व तक स्पीड की रेंज रखी गई है इस हाइपरसोनिक विंड टनल में। अब समझ लीजिए इसका उपयोग क्या है। देखिए, हाइपरसोनिक विंड टनल जो होती है इसका उपयोग डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इसलिए करता है ताकि किसी भी ऑब्जेक्ट को ये स्पीड दे सकें। जैसे अगर मान लीजिए कोई भी ऑब्जेक्ट है, लेट्स से रॉकेट है, this is a rocket, okay, और इस रॉकेट को अगर स्पीड देनी है तो आपने हाइपरसोनिक स्पीड पर हवा इसे दे दी। अब ये विंड टनल से, विंड का मतलब तो हवा ही होता है ना, अब ये हवा अगर एक मीटर के द्वार से इस हाइपरसोनिक रॉकेट, मतलब रॉकेट को हाइपरसोनिक स्पीड से टच करेगी तो सिंपल सी बात है रॉकेट को एक नया फ्लो मिलेगा। तो विंड टनल का जो काम होता है, विंड टनल का काम होता है एक स्पीड देना, और वो स्पीड आपको पता है ध्वनि की गति से पांच गुने से ज्यादा लेकर के ध्वनि की गति से बारह गुने ज्यादा तक, यानी इस रेंज में स्पीड प्रोवाइड करवाई जाएगी through this hypersonic wind tunnel. Concept को डिस्कस कर लें तो मैं आपको दिखा देता हूं। नंबर टू हैदराबाद, बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों के। और यहां पर समझिएगा, union minister of defence Rajnath Singh साहब ने इनॉग्रेट किया है ये advanced hypersonic wind tunnel S W T test facility D R D O Hyderabad में उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बीस को। अब देखें, ये इसका एक प्रोटोटाइप है जो आपके सामने लेफ्ट साइड में दिख रहा है। और दूसरा, ये pressure vacuum driven enclosed free jet facility है। तो प्रेशर वैक्यूम देखिए होता क्या है, आपने विंड टनल बनाई, उस विंड टनल में ध्वनि की गति से पाँच गुने ज़्यादा से लेकर ध्वनि की गति से बारह गुने ज़्यादा तक, यानी सोचो कि इतनी स्पीड में विंड आप किसी भी चीज़ को प्रोवाइड कर सकते हो या किसी भी व्हीकल को प्रोवाइड कर सकते हो। जब आप व्हीकल को इतनी ज़्यादा विंड प्रोवाइड करवाओगे तो सिंपल सी बात है उसका जो, अ, एक्सिलरेशन है वो उसका एक्सिलरेशन स्टार्टिंग से ही काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। तो यूएसए और रशिया के बाद हम तीसरे देश हैं जिनके पास ऐसी कोई फैसिलिटी है। या आप देख लीजिए कि मैक फाइव से लेकर के मैक ट्वेल्व तक ये, अ, स्पीड रेंज है इसकी, और ये फैसिलिटी हाइपरसोनिक फ्लो को बड़े स्पेक्ट्रम में खोल सकती है। तो देखिए एरोस्पेस और डिफेंस सिस्टम में जब भी किसी को ज़रूरत चाहिए होगी कि उसे बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए इनिशिएट होने के लिए या उसे बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए किसी एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, तो ये विंड टनल हेल्प करेगी और विंड टनल के माध्यम से उसे एक इनिशियल एक्सीलरेशन दे दिया जाएगा। And after giving this initial acceleration it will flow like a wave, ये एकदम वेव की तरह फ्लो करेगी। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। मतलब सोचो कि यहाँ से हवा निकल रही है, यहाँ से नीचे से, और ये वर्टिकल रखा हुआ है, इसको हॉरिजॉन्टल कर दे तो आप सोचिए इसके आगे रॉकेट लगा है और अंदर से अचानक से हवा आई और रॉकेट को और दूर भेज दिया। तो this is the kind of facility. आगे बढ़ते हैं हम लोग, है ना। बताइए ये हाइपरसोनिक सिस्टम समझ में आ गया या नहीं आया? एक बार यस लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। The next question is, the Global Technology Summit GTS 2020 was held virtually recently. The annual event is organized by which ministry? Global Technology Summit GTS 2020 को हाल ही में आयोजित किया गया। वार्षिक आयोजन किस मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाता है? फटाफट बताएँ। वार्षिक आयोजन, चलें। So the correct answer to this question, electronics and information technology, आपको पता है रविशंकर प्रसाद साहब हैं, पटना साहिब कॉन्स्टिट्यूएंसी से आते हैं बिहार में, isn't it. Ministry of education Ramesh Pokhriyal Nishank साहब हैं जो कि हरिद्वार से आते हैं। लोग हरिद्वार जाते हैं, ये हरिद्वार से आते हैं उत्तराखंड से। Ministry of external affairs S Jaishankar साहब, आप लोग जानते हैं एस जयशंकर साहब जो हैं वो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को संभालते हैं, you know it. And ministry of skill development and entrepreneurship, जल्दी बताओ किसके पास है? Mahendra Nath Pandey. Who is the minister for skill development? Mahendra Nath Pandey ji इसके, अ, मिनिस्टर हैं। और महेंद्र नाथ पांडे जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी जल्दी से कमेंट करके बताइए। और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के भी आपको बताने हैं कि इसके मिनिस्टर कौन है और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है। फटाफट बताइए। इसका सही आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, यानी कि विदेश मंत्रालय ने इसे ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट को हेल्ड किया है और ये फिफ्थ एडिशन है ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट का, ये भी याद रखना है आपको। It was the fifth edition of global technology summit and it was organised virtually from 14 December to 18 December. है क्या, बहुत सारे ऐसे टेक्नोलॉजिकल जाइंट्स हैं या जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अच्छा काम करने वाली कंपनियां हैं, उन सभी कंपनियों के साथ मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने मीटिंग्स की और मीटिंग्स करने के बाद टेक्नोलॉजी को और भी ज़्यादा अपग्रेड करके इंडिया में अप्लाई करने की बात की है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स एवं कार्नेगी इंडिया, ये याद रखिएगा, कार्नेगी इंडिया के साथ मिलकर कोलैबोरेट किया है। तो कोलैबोरेशन किसके साथ है? Carnegie India global technology summit, याद रखेंगे नाम। बिल्कुल, Prahlad Singh Patel, ministry of tourism, कहाँ से आते हैं ये बताइए। दमोह कॉन्स्टिट्यूएंसी से आते हैं मध्य प्रदेश से या नहीं आते, ये आपका क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। Government of India has collaborated with which country to set India's first centre of excellence for skill development in the power sector? Bharat सरकार ने भारत सरकार ने किस देश के साथ पावर सेक्टर में कौशल विकास के लिए इंडिया का पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने में सहयोग किया है? फटाफट बताइए। बिल्कुल, हाँ जी, हमारे स्टेट से आते हैं, दमोह मध्य प्रदेश से, प्रहलाद सिंह पटेल ही हैं tourism minister. <laughs> Government of India ने कोलैबोरेट किया है कौन सी कंट्री के साथ ताकि इंडिया का पहला centre of excellence skill development in power sector बनाया जा सके। देखिए अगेन एक बार बात कर लेते हैं हम लोग, skill development in the power sector. Already हम लोगों ने शायद इस क्वेश्चन को कर लिया है and we have discussed this question. The correct answer to this question is skill development in power sector, that is France. और <clears throat> ministry of skill development and entrepreneurship ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एवं साथ ही साथ ministry of national education and youth, government of France और साथ ही साथ शिंडर इलेक्ट्रिक, ये शिंडर इलेक्ट्रिक जो है ये कंपनी है, इस कंपनी के साथ मिलकर के कोलैबोरेट किया है ताकि स्किल को और भी ज़्यादा डेवलप किया जा सके। ओके, हमने स्किल पर अभी बात की थी हालांकि। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
The next question is, as per the status of leopard in India 2018, what is the overall population of leopards in India? Bharat में तेंदुए की स्थिति के अनुसार भारत में तेंदुओं की कुल जनसंख्या कितनी है? फटाफट बताएं। भारत में तेंदुए की कुल जनसंख्या कितनी है, ये आपको बताते हुए चलना है। चलिए, ये अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट जारी की गई थी जिस रिपोर्ट में तेंदुओं के बारे में बताया गया था। वैसे ही तेंदुआ भारत में एक्सटिंक्ट में आता है। एक तो वो होते हैं ना कि जो आपको नॉर्मली दिखते रहते हैं सारे के सारे जानवर, और कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो एक्सटिंक्ट होते हैं। एक्सटिंक्ट का अर्थ होता है कि वो गायब हो जाते हैं। Okay, so the correct answer to this question is बारह हज़ार आठ सौ बावन, twelve thousand eight hundred fifty two. Fourth number सही है, बिल्कुल सही है। बता देता हूं आपको, <clears throat> यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर साहब, उन्होंने एक रिपोर्ट इशू की थी status of leopard in India 2018। इस रिपोर्ट को अभी रिसेंटली इशू किया गया है और इस रिपोर्ट के अनुसार जो इंडिया में पॉपुलेशन है लेपर्ड्स की वो 60% से बढ़ गई है चार सालों में। यानी कि इंडिया में पहले 7910 लेपर्ड्स हुआ करते थे और वो लेपर्ड्स अब बढ़ करके हो गए हैं 12,852। तो ये 60% पॉपुलेशन बढ़ गई है। ओके, ये याद रखिएगा, 60% population has been increased leopard के बारे में। अच्छा, आगे बढ़ें तो आगे बढ़ करके डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Name the winner of the BBC sports personality of the year 2020। BBC sports personality of the year 2020 के विजेता का नाम क्या है? BBC sports personality of the year 2020, BBC sports personality of the year 2020 के विजेता का नाम क्या है? बताइए जल्दी। रॉनी ओसुलिवन सुलिवन है, स्टुअर्ट ब्रॉड है, लुइस हैमिल्टन है, जॉर्डन हेंडरसन है या जेम्स एंडरसन है? चलो आगे बढ़ते हैं। The correct answer is Lewis Hamilton. ये देखिए, he is an absolute superstar. ये एक एब्सोल्यूट सुपरस्टार हैं, क्या ही कहें इनके बारे में। फॉर्मूला वन वर्ल्ड चैंपियन है लुइस हैमिल्टन। जितने ग्रां प्री होते हैं उन सभी ग्रां प्री में लगभग 70% ग्रां प्री तो इन्हीं के नाम पर आते हैं। मर्सिडीज के लिए, मर्सिडीज का रिप्रेजेंटेशन करते हैं ये फार्मूला रेस में, और BBC sports personality of the year 2020 में इन्हें चुना गया है।
So the next question is which bank has launched the RuPay Select contactless debit card in collaboration with NPCI? किस bank ने एनपीसीआई के साथ मिलकर के RuPay Select contactless debit card launch किया है? <laughs> पिक अच्छी नहीं है। अरे वो महाराज क्या है ना, ऐसे ही दिखते हैं तो क्या करें, हमें तो ये है कि आप पहचान लो बस। <laughs> एनपीसीआई के साथ मिलकर के, है ना, National Payment Corporation of India. Payment Corporation of India के बारे में आप लोग जानते हो। National Payment Corporation of India <clears throat> ये एक तरीके से अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिटेल पेमेंट्स और सेटलमेंट सिस्टम्स को इंडिया में पूरी तरीके से चला रहा है। इसकी सब्सिडरीज हैं एनआईपीएल भी, ये भी याद रखिएगा। हाउएवर किस bank ने एनपीसीआई के साथ मिलकर के RuPay Select contactless debit card launch किया है, तो इसका सही आंसर आप लोगों को पता है, that is Central Bank of India, है ना। Central Bank of India, central to you since 1911, ये इसकी टैगलाइन है। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। हेडक्वार्टर्स है मुंबई में एनपीसीआई का, बिल्कुल सही, सेंट्रल bank ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके आपको बता देता हूं मैं, हाँ मतलब एनपीसीआई और सेंट्रल bank ऑफ इंडिया दोनों का ही हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, ये तो आप जानते ही हैं। सीईओ हैं Pallab Mohapatra Central Bank of India के। देखिए सेंट्रल bank ऑफ इंडिया ने रिसेंटली एक यूनिक वेरिएंट लॉन्च किया है अपने कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड का, जिसका नाम होगा रूपे सिलेक्ट। ये एक रेंज है बेसिकली, इस रेंज में ये यूनिकनेस दी गई है ताकि National Payment Corporation of India की तरफ से कॉन्टैक्टलेस डेबिट को बढ़ाया जा सके। कॉन्टैक्टलेस डेबिट को बढ़ाने का मतलब ये कि आपको पता है ड्यूरिंग दिस कोविड नाइन्टीन एरा लोगों को टच करने में या लोगों की टच की हुई चीज़ को टच करने में प्रॉब्लम है, तो सेंट्रल bank ऑफ इंडिया ने ये लॉन्च किया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। National Mathematics Day is held annually on which day? राष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष किस दिन आयोजित किया जाता है? फटाफट आंसर कीजिए। National Mathematics Day is held annually on which day? राष्ट्रीय गणित दिवस प्रतिवर्ष किस दिन आयोजित किया जाता है?
राष्ट्रीय गणित दिवस, आपको पता है हमारे भारत में एक बहुत ही कमाल के गणितज्ञ हुए हैं जिनका नाम है रामानुजम। चलिए मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में। 22 दिसंबर बिल्कुल सही आंसर है। इंडिया ने <clears throat> नेशनल मैथमेटिक्स डे ऑब्जर्व किया है 22 दिसंबर को सिंस 2012। याद रखिएगा सिंस 2012 से इसे 22 दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता रहा है। मैथमेटिशियन श्रीनिवास रामानुजन, जिन्होंने मैथ्स को रिडिफाइन किया। हॉलीवुड में इनके ऊपर मूवी बनी लेकिन बॉलीवुड में इनके ऊपर मूवी नहीं बनी। ही इज द ग्रेटेस्ट। तो India observes the national mathematics day every year on twenty second December. आगे बढ़ते हैं हम लोग एंड नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। How many memoranda of understandings have been and agreements have been signed between India and Vietnam during the 2020 India Vietnam virtual summit? 2020 Bharat Vietnam आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत और वियतनाम के बीच कितने समझौता ज्ञापनों और समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं? फटाफट आंसर करना है आप लोगों को। कितने समझौता ज्ञापनों और समझौतों का के बीच हस्ताक्षर किए गए? चलिए इसका भी सही आंसर आप लोगों को पता है कि भारत और वियतनाम दोनों के जो प्रधानमंत्री हैं उन लोगों ने अभी वर्चुअल समिट में हिस्सा लिया था और आप देख सकते हो उनके बीच में सात मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग और एग्रीमेंट साइन किए गए। ये देखिए इंडिया की तरफ से मोदी जी और वियतनाम की तरफ से जो prime minister of the socialist republic of Vietnam है जिनका नाम है गुयेन जुआन फक। ओके, तो गुयेन जुआन फुक ये जॉइंटली इन्होंने एड्रेस किया है इंडिया वियतनाम वर्चुअल समिट को, जो कि 21 दिसंबर 2020 को हुई और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंडिया और वियतनाम ने सात एग्रीमेंट इस वर्चुअल समिट के दौरान शामिल किए हैं। ओके, गुयेन जुआन फुक। चलिए आगे बढ़ते हैं। The next is the Helen Rollason Award is given annually in which field? The question is Helen Rollason Award is given annually in which field? ठीक है, हेलेन हेलेन रोलासन पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रतिवर्ष दिया जाता है?
देखिए मैं आपको बताऊं, ये अवार्ड दिया जाता है outstanding achievement in the face of adversity, यानी कि अगर कोई आपदा या विपदा के समय भी बहुत अच्छी अचीवमेंट करता है तो उसे दिया जाता है। बीबीसी, बीबीसी के बारे में आप जानते हो, BBC sports personality of the year के नाम से अवार्ड दिया जाता है, जिसका फुल फॉर्म है BBC sports personality of the year Helen Rollason award. और हेलन रोलेसन जो थी, she was a great example to everyone. 4 नवंबर 1999 को बीबीसी ने अनाउंस किया था इनके नाम पे हेलन रोलेसन अवार्ड, और स्पोर्ट के फील्ड में इसे दिया जाता है। So the correct answer is sports. और ये देखिए personality of the year award एक स्पेशल अवार्ड है outstanding achievement in the face of adversity, और विनर बीबीसी स्पोर्ट्स द्वारा एनुअली सेलेक्ट किया जाता है और BBC sports personality of the year के अवार्ड से उसे सम्मानित किया जाता है। जल्दी से बताइए किसे सम्मानित किया गया है? अभी अभी मैंने आपको बताया किसे सम्मानित किया गया है BBC sports personality of the year के अवार्ड से। इसकी फोटो अच्छी नहीं थी, आगे बढ़ते हैं। ये तो क्वेश्चन हो ही गया है। गतका, कलरीपयट्टू, थांगता या Mallakhamb have been introduced as new sports for Khelo India Youth Games 2021. Which state will host the 2021 edition? Khelo India Youth Games 2021 के लिए गतका, कलरीपयट्टू, थांगता और मल्लखंभ को नए खेल के रूप में पेश किया गया है। 2021 संस्करण की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? फटाफट आंसर करना है आपको इस क्वेश्चन को भी। चलिए, इसका सही उत्तर है खेलो इंडिया की मेजबानी करेगा हरियाणा। ओके, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने अप्रूव किया है कि चार जो इंडिजिनस गेम है, इंडिजिनस मतलब हमारे देश के, उनको खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का पार्ट बनाना है। हरियाणा में ये गेम होने वाले हैं। चार नए गेम्स जो होंगे उसमें है गतका, कलरीपयट्टू, थांगता और मल्लखंभ। इसका ओरिजिन कहाँ से है? केरला से, ये बात याद रखिएगा। Origin of Kalaripayattu is from Kerala. अच्छा बताओ, गतका का ओरिजिन कहाँ से है, थांगता का ओरिजिन कहाँ से है और मल्लखंभ कहाँ का खेल है? मल्लखंभ कौन सा स्टेट, थांगता कौन सा स्टेट एंड गतका कौन सा स्टेट?
चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं हम लोग। The next question is, which new rules have been promulgated by the Union Ministry of Power to lay down the rights of power consumers in the country? केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने देश में बिजली उपभोक्ताओं के अधिकारों का हनन करने से बचाने के लिए कौन से नियम लागू किए हैं? फटाफट बताइए। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने देश में बिजली उपभोक्ताओं के अधिकारों का हनन करने से बचाने के लिए कौन से नए नियम लागू किए हैं? Electricity right of consumer rules 2017, 2018, 2019 या 2020? So the correct answer is number 4, electricity right of consumer rules 2020। बिल्कुल सही है आंसर आपका। Union power ministry, who is the union minister of power? जल्दी बताइए, पावर में यूनियन मिनिस्टर ऑफ पावर कौन है? आर के सिंह, राजकुमार सिंह है या नहीं? चलिए, electricity right of consumer rules इन्होंने 2020 बनाए हैं, which will empower the consumers of electricity and will give them right to get the reliable services and quality electricity too. Reliable services और quality electricity भी मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। बिल्कुल सही है दिनेश, आपका भी आंसर बिल्कुल सही है। द नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन तो है ही नहीं। अगेन मैं आपको फिर से बता देता हूं कि how could you download the vector educators application. तो vector educators एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको जाना है गूगल प्ले पर। गूगल प्ले स्टोर पर सर्च कीजिए vector educators एंड उसको डाउनलोड करने के बाद अपना मोबाइल नंबर उस पर वेरीफाई कीजिए and after verifying the mobile number आप अपना अकाउंट सेटअप कर सकते हो। स्टूडेंट जो है वो सिलेक्ट करना है, पेरेंट मत सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऑलमोस्ट डन होने के बाद नाम, ईमेल आईडी एंड then उसके बाद मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप यहाँ से टेस्ट सीरीज परचेज कर पाओगे। After applying the N A V zero zero three code आपको टेस्ट सीरीज पे 10% का ह्यूज ऑफ भी मिलेगा। ओके, तो याद रखिएगा। चलिए, राजकुमार सिंह आरा से आते हैं, इंडिपेंडेंट चार्ज है बिहार आरा से। That's very good. So thank you very much. Like and comment on my video, share this to maximum people, subscribe the channel and turn on the bell notification so that you could receive the notifications from us. Thank you very much. Follow us on Instagram, Twitter, Facebook, Pinterest, YouTube and.